Hello everyone, I am Jyoti Jha. Welcome to NCERT The Mind and today NCERT The Mind present class 5 EVS Looking Around Chapter 1 Super Sense. तो आज मैं आपको सुपर सेंस के क्वेश्चन आंसर्स बताने जा रही हूँ। इसका चैप्टर मैंने पहले पढ़ा दिया है, अब आप इसके क्वेश्चन आंसर बना लीजिए। How did the ant know that the other ants were not from its group? Ants जो है, चींटियाँ, वो कैसे पहचान लेती है कि उसके ग्रुप में जो दूसरी एंट नहीं है? तो देखिए इसका आंसर क्या है। The ants know that the other ants were not from its group by the smell of the ant. तो वो उसके स्मेल से पहचान जाती है कि वो उसका ही ग्रुप है और दूसरी कोई एंट उसके ग्रुप में नहीं है। दूसरा क्वेश्चन है, how did the guard ant recognise this ant? अब जो गार्ड एंट होती है वो कैसे रिकॉग्नाइज, कैसे पहचानती है वो एंट को, दूसरी एंट को? तो आंसर लिखेंगे, the guard ant recognise this ant by her smell. तो गार्ड एंट जो है वो उसके स्मेल से पहचान लेती है उसे। अब देखिए, drop some sugar, jaggery और anything sweet on the ground, wait until the ant come there. आप जो है कुछ ग्राउंड में कुछ मीठा, कुछ जो है जागड़ी मीन्स गुड़ होता है या कुछ भी मीठा आप ग्राउंड में आप गिरा दीजिए और उसके बाद देखिए कि वहाँ पे एंट जो है कब तक पहुँचती है। How long did it take for the ant to come? Ant को आने में वहाँ पे कितना समय लगता है? It takes usually about two to three minutes. तो इसे जो है कम से कम दो से तीन मिनट लग जाता है वहाँ तक पहुँचने में। Did one ant come first और a group of ant come came together? तो ग्रुप में जो है कौन सा एंट जो है कब, मतलब फर्स्ट में कौन कौन पहुँचती है? तो वन एंट कम फर्स्ट। पहले जो है मतलब कि जो ग्रुप होता है उसमें सारी एंट जाती है तो पहली एंट जो है वो पहले पहुंचती है, उसके बाद उसके पीछे पीछे सारी एंट्स जाती है। What did the ant do with the food? Ant जो है वो खाना को कहाँ लेके जाती है, क्या लेके जाती है? तो ant took the food to their hole. वो जो है खाना अपने होल में लेके जाती है खाना को। Where do they go from there? वो कहाँ कहाँ जाती है? They go to their hole. वो अपने होल में जाती है।
Do they move in a line? क्या वो लाइन में जाती है? Yes, they move in a line. वो लाइन में ही जाती है। उसके बाद है now carefully without harming the ants block their path for a while with a pencil. अब आप देखिए कि आप किसी एंट को चोट पहुंचाए बिना उसका अगर रास्ता ब्लॉक करते हैं तो फिर देखिए किसी पेंसिल से अगर उसका रास्ता ब्लॉक करते हैं तो फिर क्या होता है। Now observe how do the ant move. अब जो है वो किस तरह से कहाँ से जाएगी ant. Now also they move in a line. वो जो है उस लाइन में ही जाएगी। अब देखिए now can you guess why the ant behaved like that when you block their path. अब जो है आप देखेंगे कि अगर किसी एंट का आप रास्ता अगर ब्लॉक कर देते हैं तो वो कैसा बिहेव करती है, उसे कैसा लगता है। तो आंसर लिखेंगे कि as the ant move they leave a smell on the ground, the other ants follow the smell to find the way. So when their path were blocked and try to maintain their original path by the following smell. अब जो है जब भी एंट अगर जाती है अगर तो रास्ते में वो अपना एक स्मेल छोड़ते हुए जाती है, तो जिससे कि दूसरे एंट को उसे फॉलो करने में सुविधा मिलती है, वो उसी रास्ते से जाती है। और अगर वो अगर रास्ता आप ब्लॉक कर देंगे तो उसे अपना ओरिजिनल जो स्मेल होता है उसे ढूँढने में परेशानी होगी, तो इसीलिए उसे गुस्सा आएगा। आप रास्ता अगर ब्लॉक कर देंगे तो वो उसे नहीं खोज पाएगी अपने इसमें। तो आगे देखते हैं। Have you ever been troubled by mosquitoes? Just think how do they know where you are. क्या आपको किसी मॉस्क्वाइटो से जो है कभी परेशान करते हैं? मॉस्क्वाइटो मच्छर कभी आपको परेशान करते हैं? और आप सोचिए कि वो उन्हें कैसे पता चल जाता है कि आप कहाँ हैं। तो देखिए answer, mosquitoes find us by the smell of your body, soles of feet and also by the heat of our body. एक जो मॉस्क्वाइटो है वो आपको आ, आपकी बॉडी की स्मेल से पहचान जाती है। आपके पैर जो होते हैं फीट, वो सोल्स उसके उसके खुशबू से पहचान जाती है और आपके बॉडी के हीट से पहचान जाती है। तो वो आप कहीं भी होंगे तो मॉस्क्वाइटो आपको ढूंढ ही लेगी। उसके बाद है have you seen a dog sniffing here and there, what do you think it is try trying to smell. अब देखिए कि आपने कभी ऐसा देखा है कि कोई मतलब डॉग है और वो इधर उधर स्निफिंग, स्निफिंग मीन्स होता है कि मतलब टॉयलेट यूरिन छोड़ना, और आप देखे होंगे कि इधर उधर टॉयलेट वो करता रहता है, यूरिन छोड़ता है, और वो ऐसा क्यों करता है।
क्या करता है वो? तो आप देखिए answer, yes I have seen a dog sniffing here and there. हाँ मैंने देखा है डॉग को इधर उधर स्निफिंग करते हुए। A dog can make out if another dog had come into their area by the smell of its urine. अब जो है कोई दूसरा डॉग जो है उसके एरिया में वो अपने एरिया में एक अपना मार्क बना लेता है, अपना एक एरिया को सेपरेट कर लेता है अपने यूरिन से कि कोई दूसरा डॉग उसके एरिया में तो नहीं आ रहा है। तो so in order to check out whether any other dog has come out और not, a dog sniffs here and there. तो इसलिए जो है वो कोई दूसरा डॉग तो उसके एरिया में नहीं आ रहा है, इसलिए वो उस एरिया को स्निफ्स करके जो है उसे सेपरेट कर देता है। अब आगे देखें, right, in what way do human being make use of this special sense of smell of dogs. तो आप देखिए कि ह्यूमन बीइंग को डॉग का जो स्पेशल सेंस होता है स्मेल, उसका कब मतलब कि यूज़ पड़ता है, डॉग का यूज़ कब होता है, जो उसका स्पेशल सेंस जो होता है उसका यूज़। तो देखिए आंसर आप, we use this special sense of smell of dogs to catch criminals. हम लोग जो है इसके स्पेशल सेंस का यूज़ करते हैं, जो स्मेल का स्पेशल सेंस का यूज करते हैं क्रिमिनल्स को पकड़ने में, रिकवर द स्टॉलन गुड्स, जो आपका अगर कोई सामान चोरी हो गया है तो उसे रिकवर करने में, उसे खोजने में, search out bombs and explosive etc. आपका जो है अगर कहीं पे बॉम्ब रखा हुआ है या कुछ ऐसा इस टाइप का कुछ मतलब कि कोई क्रिमिनल्स रख दिया हो तो उसे जो है सर्च करने में तो हमें डॉग की ज़रूरत पड़ती है कि उसे ये सेंस बहुत ही अच्छा होता है उसमें ये सेंस कि वो किसी भी चीज़ को अच्छे से वो तुरंत ही खोज पाता है। इसके बाद है when do you find your sense of smell helpful to you. क्या आपने कभी अपना सेंस का कब आपको ऐसा लगा कि आपका सेंस जो है बहुत मतलब हेल्पफुल है आपके लिए? List some example like to know by its smell that food has gone bad और that something is burning. तो आपको पता चलता है कि अगर जो है मतलब खाना ख़राब हो गया है या खाना जल रहा है तो आप इसे जो है कैसे पहचान पाएंगे। तो आंसर देखिए, beside smelling the bad foods and the smell of burning, our sense of smell help us to choose good food. Perfume, soap, incense sticks, etcetera, and also do find out if any clothes is stinking due to sweat. अब देखिए कि हम लोगों को जो पता चलता है, जैसे कि उसके स्मेल से हम अगर खाना जल रहा है तो खाना ख़राब है, ख़राब हो गया है, और ये सब हमें उसके, अ, हमारे सेंस से ये सब हम पता कर लेते हैं। जैसे परफ्यूम का स्मेल है, सॉफ्ट है, इंसेंस स्टिक्स, ये सब जो भी है हमें पता लग जाता है। और जो है हमें, जो है and also to find out if any clothes is stinking due to sweats. जो चिपचिपा होता है, स्निकिंग मीन्स होता है चिपचिपा, जो, अ, पसीना होता है जो सट जाता है कपड़ा तो वो चिपचिपा हो जाता है, इस तरह से इसे बोलेंगे। तो हम जो है उसे भी फाइंड कर पाते हैं स्वीट्स, पसीना को। इसके बाद है name the animals that you would be able to recognise only by their smell without seeing them. तो आप क्या किसी एनिमल का ऐसा मतलब कि नाम बता सकते हैं कि आप उन्हें जो है उसके स्मेल से आप उसे पहचान पाएंगे बिना देखे? किसी एनिमल को आप बिना देखे उसके स्मेल से क्या आप उसे पहचान पाएंगे? तो आंसर है we can recognise pet animals like dog, cat, cow, buffalo, goat etcetera by their smell. तो हम लोग जो है जैसे कि, अ, गाय है, डॉग है, कैट है, काउ, बुफेलो, गॉट, ये सारे जो एनिमल्स हैं इन्हें हम, अ, उनके स्मेल से पहचान पाते हैं। इसके बाद है write the names of five things whose smell you like and five things whose smell you do not like. तो आपको जो है पांच ऐसे चीज़ों के नाम बताने हैं जिन्हें आप पसंद करते हैं और जिनका स्मेल आप नहीं पसंद करते। तो देखिए tasty food, incense sticks, flower, perfume, cosmetics items, ये सब चीज़ आप लाइक करते हैं स्मेल इसका। और dirty garbage, socks, deaths animals, gutter, smelling chemical, ये सारी चीज़ आप नहीं पसंद करते, इनका स्मेल नहीं अच्छा होता है। इसके बाद है do you and your friends have similar answer. क्या आपका और आपके फ्रेंड्स का एक ही आंसर होगा? तो आंसर है यस। इसके बाद है do you find out from the smell of the clothes your family members, can you say whom do they belong to? Try to recognize the clothes of any two members of your family in this way. तो आप बता सकते हैं कि अगर आप अपने फैमिली मेम्बर्स के क्लॉथ्स का स्मेल, अ, सूंघ के आप उन्हें पहचान पाएंगे और वो कौन है, किससे बिलोंग रखता है, क्या आप उन्हें पहचान पाएंगे? तो आप कम से कम अपने, अम, दो फैमिली मेम्बर के बारे में बताइए जिन्हें आप उनके क्लॉथ से, क्लॉथ की स्मेल से आप उन्हें पहचान पाएंगे।
तो आप लिखेंगे answer, yes I can recognise the cloth of some members of my family by smelling their clothes. तो हाँ, मैं अपने फैमिली के मेंबर को पहचान पाऊँगा उनके क्लॉथ से, उनकी स्मेल से, क्लॉथ के स्मेल से मैं उन्हें पहचान पाऊँगा, पहचान सकता हूँ। तो I recognise the cloth of my mother, my father. मैं अपने मम्मी पापा को पहचान पाता हूँ उनके क्लॉथ से, क्लॉथ के स्मेल से। इसके बाद है Sushila covered her nose when she cleaned Deepak's nappy but not when she cleaned her daughter. Why do you think she did this? तो देखिए सुशीला जब जो है दीपक के नेपी वो साफ़ कर रही थी, क्लीन कर रही थी, और but not when she cleaned her daughter, और जो है अपने डॉटर का भी वो जो है साफ़ नहीं की। Why do you think she did this? तो उनके साथ क्या हुआ, क्या सोचते हैं, क्यों हुआ ऐसा? We often find smell bad. उसने सोचा इसका स्मेल जो है कितना बैड है, कितना ख़राब है। When we think it is from something dirty, जबकि उसने सोचा कि यह कितना कुछ जो है ख़राब है, कुछ डर्टी है। If we make up our mind we may not be so offended by this smell. उसके माइंड में उसका स्मेल बिल्कुल ही माइंड ये नहीं हो पा रहा था, बैठ नहीं पा रहा था। So Sushila covered her nose when she cleaned Deepak's nappy but not when she cleaned her daughter's. तो देखिए ये क्या हुआ ना कि जब सुशीला, इसका तो मैंने आपको पढ़ाया था पहले ही, तो सुशीला जो है वो अपने जो डॉटर का है उसका तो नेपी वो साफ़ कर दी, लेकिन जो है दीपक जो उसका, उसकी जो बहन का जो लड़का था उसके नेपी उसको साफ़ करने के लिए वो अपने नाक पर दुपट्टा रख ली थी। उसके बाद है how did you feel when you walk near a heap of garbage? Think of the children who spend the whole whole day picking things from such garbage. तुम्हें कैसा लगता है टहलते हुए जब तुम जो है मतलब गार्बेज के पास जाते हो? Think of the children who spend the whole day picking things from such garbage. आप सोचते होंगे कि अगर चिल्ड्रन जो है बच्चे जो अगर दिन भर गार्बेज के पास रहते हैं तो कैसा उन्हें कैसा महसूस होता है, क्या सोचते हैं? तो आंसर देखिए, when I walk near a heap of garbage, जब मैं गार्बेज के पास टहलता हूँ तो I feel very dirty, मुझे बहुत ख़राब लगता है। I think the children who live near a heap of garbage they also feel dirty. जब चिल्ड्रंस जो है गार्बेज के पास, कचरे के डब्बे के पास जब खेलते हैं, रहते हैं, तो उन्हें बहुत डर्टी फील, गंदा महसूस होता है।
उसके बाद है is a smell good or bad for everyone in the same way. तो आपको पता है कि जो सभी जो होते हैं उनको क्या स्मेल गुड और बैड सारे की एक ही जैसा होता है, सभी को एक ही तरह का पसंद होता है टेस्ट, और does it depend on how each one feels about it, और आप उसके ऊपर डिपेंड करता है कि वो प्रत्येक इंसान कैसा फील करता है, इसके बारे में क्या सोचता है। तो आंसर होगा yes sometimes good and bad, कभी-कभी हाँ, कभी-कभी ऐसा होता है अच्छा और ख़राब। Smell are same to almost all people, सभी के साथ ऐसा होता है, ज़्यादातर पीपल के साथ ऐसा होता है। और sometime it depend on the feeling of the person, और समटाइम्स जो है डिपेंड करता है उस पर्सन पे। और write the name of a bird which has eyes in front of its head like in humans. अब जो है कुछ आप जो है बर्ड्स के नाम बताइए जिनके आइज़ फ्रंट में होते हैं, जिस तरह के इंसान के होते हैं। तो आप आंसर बताएंगे owl has eyes on the front of its head. Owl जो होते हैं उल्लू, उनके आइज़ जो होते हैं वो फ्रंट में होते हैं जिस तरह से इंसान के होते हैं। इसके बाद है write the names of some birds which have eyes on either side of the head. What is the size of their eyes as compare to the size of their head. अब जो है आप कुछ ऐसे बर्ड्स के नाम बताइए जिनके जो होते हैं ये आइज़ वो साइड में होते हैं, हेड के दोनों मतलब साइड में होते हैं, और उनके साइज़ में भी कंपैरिजन कीजिए। तो आंसर लिखेंगे the name of some birds which has eyes on the side of its head are sparrows, hen, crow, pigeon, duck. जो ये स्पैरो होते हैं, sparrow, hen, crow, pigeon, duck, ये सारे के जो होते हैं आइज़ ये दोनों साइड में होते हैं, हेड के दोनों साइड में होते हैं। Their eyes are smaller as compare to their head. इसके हेड से इसके जो साइज़ होते हैं आइज़ के वो छोटे होते हैं, उनके हेड के कंपैरिजन में उनके आइज़ छोटे होते हैं। अब है देखिए, could you see your friends action क्या आप अपने फ्रेंड्स के एक्शन देख सकते हैं विदाउट मूविंग योर नेक? अपने गर्दन घुमाए बिना आप अपने फ्रेंड के एक्शन देख सकते हैं। तो आप लिखेंगे no I can't see my friend action without moving my neck. नहीं, मैं नहीं देख सकता विदाउट अप, अपने नेक को घुमाए बिना मैं अपने फ्रेंड के एक्शन वो क्या कर रहा है मैं नहीं देख सकता। अब है now try to look at your friend's action with both your eyes open but without moving your neck. अब आप अपने फ्रेंड का एक्शन आप देख सकते हैं कि आप अपने दोनों आँखों को खोल के, लेकिन आप अपने गर्दन को घुमाए बिना आप एक्शन देख सकते हैं। तो आंसर लिखेंगे I tried but I can't see my friend action. मैं ट्राई करूँगा लेकिन मैं उसके एक्शन नहीं देख सकता। इसके बाद है what was the differences on looking with one और बोथ आइज। अब जो है आप डिफरेंस बताइए, एक और दो आँखों में क्या अंतर होता है। आंसर लिखेंगे if we see from our one eyes we can see only one side and if we see from our both eyes we can see the both sides. देखिए अगर हमारे आइज़ वन आइज़, अगर हमारे पास अगर एक आँख होता है तो हम एक साइड से देख पाते हैं, अगर दोनों आँख होता है तो हम दोनों साइड्स देख पाते हैं। उसके बाद है now toss a small ball और a coin and try to catch it. आप एक स्मॉल बॉल लीजिए या कॉइन लीजिए और उसे कैच करने की कोशिश कीजिए। Try with, try this with both your eyes open. आप ट्राई कीजिए अपनी दोनों आँखों को खोल के आप उसे कैच करने की। Then close one eye and try to catch it. और आप अपनी एक आँखों को बंद करके उसे कैच करने की कोशिश कीजिए। When was it easier to catch. अब आपको कौन सा जो है इजी लगेगा कैच करने में। तो आंसर लिखेंगे by both eyes I catch the coin easily. अब जो है हम लोगों को दोनों आँखों को खोल के कैच करने में आसानी होगा। उसके बाद है I imagine how it would be to have your eyes in place of your ears. आप इमेजिन कीजिए कि अगर जो है आपके ईयर के जगह पे अगर आपके आँखें हो, आपकी आइज़ हो, what would you be able to do then, फिर आप क्या करेंगे। Which you can not do now, जो आप अभी नहीं कर सकते हैं उस समय आप क्या करेंगे। मान के चलिए अगर आपके ईयर के जगह पे अगर आपको आपकी आँखें हो तो आप क्या करेंगे। तो answer I can see both side in the same time. I can see, यहाँ पे I can see I can see both side in the same time. तो मैं दोनों सेम टाइम में मैं दोनों साइड देख पाऊँगा। चलिए उसके बाद है now can you guess from what distance can an eagle in the sky can see a roti on the ground. अब आप बताइए, आप गैस कर सकते हैं कि कितने डिस्टेंस में जो है ईगल, अम, रोटी को आसमान से एक रोटी को वो देख सकता है। ग्राउंड में अगर रोटी पड़ा हुआ है तो वो कितने डिस्टेंस से वो आसमान से देख सकता है उसे। तो आंसर लिखेंगे a eagle can see the roti from 8 metres in the sky. तो ईगल जो है 8 मीटर की दूरी से वो रोटी को देख सकता है। उसके बाद है the names of 10 animals whose ears can be seen. अब जो है आप 10 एनिमल के आप, आप जो है नाम बताइए जिनके ईयर्स आप देख सकते हैं। आंसर लिखेंगे the name of 10 animals whose ear can be seen are dog, cat, cow, donkey, lion, tiger, elephant, horse, zebra, goat etcetera. उसके बाद है the names of some animals whose ears are bigger than our ear. अब आप नाम बताइए एनिमल्स के कि जिनके ईयर्स हम लोगों से बड़े होते हैं। तो आप लिखेंगे answer dog, elephant, goat, donkey, rabbit etcetera have big ears than our ears. हमारे ईयर्स से इनके ईयर्स बड़े होते हैं। अब है can you understand the sound of some animals, which animals. क्या आप किसी एनिमल्स के साउंड्स पहचान सकते हैं, समझ सकते हैं वो कौन है? तो आप बताएंगे yes I can understand the sounds of some animals such as dog, cow, sparrow. उसके बाद है do some animals understand your language, which ones. क्या कोई एनिमल्स आपके लैंग्वेज पहचान पाता है, समझ पाता है, वो कौन है? किसी एक का आप नाम बताइए। तो आंसर लिखेंगे yes some animals understand my language such as I call my pet dog sometimes he come. मैं, अ, समझ सकता हूँ, जैसे कि मेरा जो पेट एनिमल है वो उसे जब भी मैं बुलाता हूँ तो वो आ जाता है। इसके बाद है have you notice that during the cold season you can not see any lizard in the house, where do you think they have gone. क्या आपको पता है कि जब कोल्ड सीज़न आता है, ठंडी का मौसम, तो उस समय आप अपने घर में लिजार्ड नहीं देख पाते, छिपकली नहीं देख पाते। क्या आपको पता है कि वो कहाँ चले जाते हैं? तो आप आंसर लिखेंगे yes I noticed that in winter there is no lizard in my home. I think they space somewhere to protect them from cold.
हम लोगों को पता है, यस मैं मैंने नोटिस किया है कि विंटर में हमारे घर में लिजर्ड नहीं होता है, तो वो अपने आप को ठंडी में प्रोटेक्ट करने के लिए वो ठंडी जगह में कहीं पे मतलब कि चले जाते हैं, ठंडी से प्रोटेक्ट करने के लिए वो कहीं चले जाते हैं गर्म जगह में। What do you think are some of the danger to tiger in the jungle? क्या आप सोच सकते हैं कि टाइगर को जो है किससे खतरा है, जंगल में किससे खतरा है? तो आप आंसर लिखेंगे yes there is danger to tiger in forest because hunters and poachers kill tigers for their skin. Tiger को जो है खतरा है क्योंकि उन्हें जो है हंटर्स जो होते हैं और पोचर्स शिकारी, वो उन्हें मार देते हैं उनके स्किन के लिए। उसके बाद है can human beings also be a threat to animal, how? क्या ह्यूमन बीइंग को, इंसान को जो है इन्हें उसे एक धमकी समझना चाहिए और कैसे एनिमल्स को एक धमकी समझना चाहिए? तो जैसे आप आंसर लिखेंगे yes human being is threat to animals because they kill them. हाँ, उन्हें धमकी समझना चाहिए क्योंकि एक जो इंसान होता है वो एक तरह से धमकी ही उन्हें, क्योंकि वो उसे मार देते हैं तो इसीलिए वो डरता है उससे टाइगर्स सब जो है उस। अब जो है ये चैप्टर ख़त्म हो चुका है बच्चों। तो आपको अगर कुछ कोई अगर समझ में नहीं आता है कोई आंसर या कुछ भी प्रॉब्लम होता है तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। और इसके जो चैप्टर है सुपर सेंस, ये मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, तो आप वहाँ से इसके चैप्टर आप पढ़ सकते हैं। और अगर आपको मेरा पढ़ाना अच्छा लगा तो आप इसे लाइक कीजिए, मेरे चैनल NCERT the mind को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिए ताकि मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.